I want to thank StudyIQ.
I would like to thank StudyIQ team.
Big round of applause to the team, management and staff of StudyIQ.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जब आप रोड पर जाते हैं, चलते हैं गाड़ी से, तो अक्सर टर्निंग पॉइंट पर और कई इंपॉर्टेंट जगहों पर इस तरह का स्टील का crash barrier लगाया जाता है। और इसका मेन काम यही होता है कि जो एक्सीडेंट प्रोन रीजन हो सकते हैं, जो कट्स हो सकते हैं, वहां पर मिनिमम से मिनिमम इंपैक्ट हो गाड़ी के ऊपर और जो लोग हैं गाड़ी में वो बच सकें। तो अक्सर इस तरह के स्टील क्रैश बैरियर्स आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है कि इसके अंदर ये काफी कॉस्टली भी हो जाता है, फिर इसके साथ साथ इसकी रिसाइकलिंग भी कम होती है। इन सारे चीजों को देखते हुए कहीं ना कहीं भारत एक कदम आगे बढ़ने जा रहा है और बताया जा रहा है कि जो bamboo Crash Barriers है अब इसको इंस्टॉल किया जाएगा। ये आप देख सकते हो, स्टील Crash Barriers में make highway for cheaper bamboo. तो इसको हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, कैसे वर्क करता है और इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं। कई सारी चीजें हैं, इसको ट्रीट किया जाता है इन बैम्बूज को और किस तरह से फायदा होगा हमारे फार्मर्स को भी, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कि ऐसा बैच चाहते हैं जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको कराया जाए, तो हमारा ये जो बैचेस हैं दोस्तों हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश में, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं by using the code ANKITLIVE और ये कोड इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे कमेंट सेक्शन में सभी के लिंक दिए हुए हैं ताकि सबसे कम दाम पर कोई भी बैच आप ज्वाइन करना चाहो वो आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम क्यों इसकी चर्चा कर रहे हैं। देखिए, जैसा मैं आपको कह रहा था कि भारत एक कदम आगे बढ़ रहा है ताकि हाईवेज पर जो स्टील Crash Barriers हैं उसको हटाकर बैम्बू के Crash Barriers लगाया जाए। इसका मेन मकसद यही है ताकि हमारे जो रोड्स हैं उनको सेफर बनाया जाए। इसके साथ साथ ओवरऑल जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आता है वो यहां पर कम से कम आए। इनफैक्ट आप देख सकते हो ये जो टेक्नोलॉजी है, ये जो bamboo Crash Barriers लगाने की जो टेक्नोलॉजी है वो पेटेंट कराई गई है भारत के अंदर। और साथ ही साथ इसका जो बेंचमार्क है वो आपको यूरोपियन सेफ्टी स्टैंडर्ड का देखने को मिलेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर हम बैम्बू का लगा देंगे अगर Crash Barriers तो इससे ऐसा नहीं है कि हमारे गाड़ियों को खतरा है या फिर लोग जो बैठे हैं उनके सेफ्टी को लेकर कुछ इश्यूज है। नहीं, यहां पर वैसा ही सेफ्टी स्टैंडर्ड मिलेगा जैसा आपको यूरोप के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन यहां पर बैम्बू का वो बना होगा। And it is it is expected to give a significant push to the green economy. अक्सर हम बात करते हैं ना आज के डेट में स्पेशली कि यहां पर ज्यादा से ज्यादा हमें एनवायरमेंट फ्रेंडली चीजों को इस्तेमाल करना चाहिए, तो ये जो बैम्बू है वो इसी की तरफ इशारा है और इसकी वजह से लगभग बीस परसेंट तक जो ओवरऑल कॉस्ट है Crash Barriers बनाने का वो कम हो सकता है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, इसकी हम चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं Ministry of road transport and highways के, उन्होंने इसके बारे में बताया कि अगले 6 से 8 महीने में अगले 25 राज्यों के अंदर, देश के 25 राज्यों के अंदर 86 किलोमीटर लंबा जो हाईवे पर क्रैश बैरियर्स है उसको लगाया जाएगा। देखो, ऐसा नहीं होता है कि पूरे हाईवे पर ही क्रैश बैरियर्स होते हैं। मैंने आपको बताया कि कुछ स्पेशल पॉइंट्स होते हैं जहां पर टेस्टिंग की जाती है, देखी जाती है कि वहां पर एक्सीडेंट होने के चांसेस ज़्यादा हैं और इसलिए क्रैश बैरियर्स लगाना पड़ता है। तो यहाँ पर 86 किलोमीटर ऑफ हाईवेज पर बताया जा रहा है कि 25 राज्यों में ये जो क्रैश बैरियर्स है उसको इंस्टॉल करने की कोशिश की जाएगी और अल्टीमेटली इसके बारे में असेस किया जाएगा। उसका मेन मकसद यही होगा इस पूरे पायलट प्रोजेक्ट का कि हम चीज़ों को स्टडी कर सकें कि वो कितना इफेक्टिव हो रहे हैं, कोई इशू तो नहीं आ रहा है, और सब सारी चीज़ें अगर ठीक होती हैं तो अल्टीमेटली इसको पूरे देश भर के हाईवेज में इंस्टॉल करने की कोशिश की जाएगी। और इसके साथ साथ जो ग्रोवर्स हैं बैम्बू के, उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदा होगा। और क्योंकि हम बैम्बू का इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई बहुत सस्ता हो जाएगा इसको बनाना, लेकिन क्या है कि मान लो अगर इसकी रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, इसका प्रोडक्शन बढ़ेगा, अब बैम्बू की ज़्यादा से ज़्यादा प्रोक्योर किया जाएगा, तो इसकी वजह से क्या होता है कि जो ओवरऑल कॉस्ट है वो कम हो सकता है। और बताया गया, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोला कि 20% तक कॉस्ट कम हो सकता है। अब आप में से कई लोग सोचेंगे कि प्रेजेंट में अभी कितना कॉस्ट आता है। देखो, डिपेंड करता है कि बैरियर किस तरह का है। ये जो स्टील आप देख रहे हो, ये crash barrier, ये कितना मोटा है, कितने हाइट का है। तो अल्टीमेटली यहां पर वेट और क्वांटिटी को, क्वालिटी को देखते हुए 1200 से लेकर 2500 पर मीटर, मतलब एक एक मीटर का अगर हम बैरियर लें तो 1200 से 2500 पर मीटर के आसपास इसकी कॉस्ट आती है। ठीक है, तो इससे इससे भी और सस्ता हो सकता है अगर हम bamboo crash barriers लगाते हैं। फिर अब क्वेश्चन ये है कि इससे बेनिफिट्स क्या क्या होंगे। देखिए, यहां पर बताया जा रहा है कि एक तो प्रॉब्लम क्या है, अगर आप दुनिया भर में देखोगे स्टील के प्राइसेस को लेकर काफी अप्स एंड डाउन्स देखने को मिलते हैं। मतलब स्टील का प्राइस अचानक से कभी बहुत ज्यादा होगा, फिर अचानक से क्रैश करेगा, फिर बढ़ाओ, तो वो रिलायबिलिटी नहीं है कि स्टील का प्राइस कितना होगा। अब मान लीजिए अभी स्टील का प्राइस एकदम टॉप पर चल रहा है, लेकिन आपको इंस्टॉल करना जरूरी है, तो सरकार को काफी ज्यादा हाई पे करना होगा कॉस्ट उसको इंस्टॉल करने के लिए। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं स्टील प्राइसेस को लेकर, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं अगर हम bamboo Crash Barriers की तरफ जाते हैं तो इससे फायदा होगा देश को। फिर इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं, जो स्टील के क्रैश बैरियर्स होते हैं इसकी फर्दर अगर आप रिसाइकलिंग देखोगे ना, मतलब कि अगर इसको रिप्लेस करना है तो इसकी रिसाइकलिंग मुश्किल से 30 से 50% ही हो पाती है। लेकिन जो bamboo Crash Barriers लगेंगे वो उसको आप 50 से सत्तर पर, सत्तर परसेंट उसका जो है आप रिसाइकलिंग कर सकते हैं, मतलब दोबारा रिसाइकिल करके इस्तेमाल कर सकते हैं किसी और चीज में भी या फिर इसको बनाने में। एंड इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज आपको पता है कि जो बैम्बू होता है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर जो बैम्बू है वो हॉलो स्ट्रक्चर होता है। आपने देखा होगा ना, बैम्बू का जो शेप होता है राउंड होता है और अंदर से हॉलो होता है, राइट।
छेद जैसा होता है, तो वो कहीं ना कहीं एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। स्ट्रेंथ ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी मतलब यह है कि ये मजबूत तो होगा ही होगा, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर जो इसकी फ्लेक्सिबिलिटी है, मान लो अगर गाड़ी आ रहा है स्ट्रेट में और वो बैम्बू में भिड़ गया, crash barrier में भिड़ा, तो वो जितना फ्लेक्सिबल होगा उतना व्हीकल के लिए सेफ होगा, राइट, जो अंदर लोग बैठे हैं उनके लिए उतना सेफ होगा। तो ये स्टील crash barrier से काफी हद तक और सेफ बताया जाता है, ये चीज हमें समझना। और इसके साथ साथ ये भी बोला जाता है कि ओरिजिनल अपने आप वापस से उसी शेप में आ जाएगा। अब स्टील का क्या है कि अगर एक बार स्टील क्रैश हो गया तो वो उसी शेप में रहेगा, लेकिन बैम्बू तो वो हम समझ रहे हो ना कि ये नेचुरल एनवायरनमेंट से हमने लिया है, तो हल्का फुल्का अगर इसके ऊपर इंपैक्ट आता है तो वो अपने आप को संभाल लेगा, वापस से रीशेप में आ जाएगा। तो ये भी चीज इसके अंदर बोली गई है। And this not only enhances safety of vehicles but also minimizes the damage of vehicle itself. मतलब कि लोगों की तो सेफ्टी होगी लेकिन जो डैमेजेस है व्हीकल का वो भी सेफ हो सकेगा। एंड इसके साथ साथ यहाँ पर यह भी बोला जाता है कि जो बैम्बू है इसको फर्दर प्रोसेसिंग की जाती है, इसके ऊपर कोटिंग वगैरह हो गया, लेयरिंग हो गया, वो सब लगाने से इसकी ड्यूरेबिलिटी और बढ़ जाएगी, सर्दी में गर्मी में ये और ज़्यादा लंबे समय तक चल पाएगा। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, ये जो हम बात कर रहे हैं bamboo Crash Barriers लगाने की, मैं आपको बता दूं पूरे दुनिया में अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा बैम्बू का जो प्रोडक्शन है, ग्रो ग्रोअर्स हैं, वो आपको चाइना में मिलते हैं। फिर सेकंड नंबर पर भारत आता है और भारत में आपको बता दूं तेरह मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ लैंड से ज़्यादा में ये जो बैम्बू कल्टिवेशन है वो किया जाता है और हर साल फाइव मिलियन टन से भी ज़्यादा यहाँ पर प्रोडक्शन होता है बैम्बू का। एंड uh, आपको ये भी पता होना चाहिए कि it is the fastest growing and resilient plant. मतलब बैम्बू को उगाना वगैरह अगर आप देखोगे तो इसमें बहुत कम वाटर चाहिए होता है, तो ये अपने आप को सस्टेन कर सकता है, तो इसको मेंटेनेंस की भी कम आवश्यकता होती है। तो ओवरऑल इकोलॉजिकली अगर हम देखें तो ये काफ़ी सस्टेनेबल है। एंड ऑल्सो जैसा मैंने आपको बताया कि जो फार्मर्स होंगे उनके लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। यहाँ पर जो जो फार्मर्स अपने क्रॉप्स वगैरह उगाते हैं तो एडिशनली वहाँ पर वो अपने फील्ड के चारों तरफ अगर बैम्बू उगा लें तो उनको इससे काफ़ी फायदा हो सकता है। एंड ये मॉडल मैं आपको बता दूं आगे चलकर हो सकता है कि जो इंडियन रेलवेज हैं वो अपने फेंसिंग के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये सक्सेसफुल हो जाएगा देश के रोडों के ऊपर तो रेलवे जो है आपका ट्रैक्स जिधर से गुजरते हैं तो उसके साइड साइड में भी यहाँ पर फेंसिंग लगाई जाती है, वहां पर भी हो सकता है कि बैम्बू का इस्तेमाल कर दिया जाए। वैसे आपको मैं एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, जो ये मैंने आपको पिक्चर दिखाई थी ना, ये बेसिकली महाराष्ट्र की है। महाराष्ट्र में क्या हुआ था, यहां पर एक बहुत छोटा सा एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था, ये आप देख सकते हो। नितिन गडकरी जी ने खुद इसके बारे में बताया था इसी साल, और उन्होंने कहा कि extraordinary accomplishment towards achieving Atmanirbhar Bharat, क्योंकि यहां पर दुनिया का पहला 200 metre long bamboo crash barrier ये आपका वानी वरोरा हाईवे पर इंस्टॉल किया गया है। और ये जो बैरियर इंस्टॉल किया गया है इसको बाहुबली बल्ली बोला गया, ठीक है, बाहुबली। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इनफैक्ट कहीं इनकेस यूपीएससी कहीं किसी एग्जाम में आ जाए, बाहुबली रिलेटेड अभी रिसेंटली न्यूज़ में था क्या है, तो ये बेसिकली जो इंस्टॉल किया गया था बैम्बू उसी को बोला जा रहा है। एंड इंटरेस्टिंगली मैं आपको बताता हूं कि ये जो crash barrier इंस्टॉल किया गया था ये बाम्बूसा बाल बाल्कोआ बैम्बू है बेसिकली, ठीक है। एंड इसको ट्रीट किया गया है केरोस केरोसोट ऑयल से और इसके ऊपर कोटिंग लगाई गई है with recycled high density polyethylene से, ताकि इसकी स्ट्रेंथ और ज़्यादा इसको मिल सके और ज़्यादा ड्यूरेबल हो सके ये। तो इस तरह की कोटिंग वगैरह लगा दी जाती है ताकि और इस, इस बैम्बू को हम मजबूत कर सकें। इनफैक्ट आप देख सकते हो जो टेक्नोलॉजी है इसको काफ़ी एक्सटेंसिव टेस्टिंग इसकी की गई है। इंदौर में पीतामपुर है, वहाँ पर एक नेशनल ऑटोमेटिव टेस्ट ट्रैक है, वहाँ पर इसकी काफ़ी टेस्टिंग भी की गई थी, तब इसको यहाँ पर लगाया गया था महाराष्ट्र में। And it was classified as class one in fire rating test also. And Indian road road Congress ने भी इस पर्टिकुलर चीज़ को अप्रूव कर दिया है। तो अब देखना होगा फाइनली कब तक ये भारत में इंस्टॉल हो पाता है क्या, लेकिन ये काफ़ी बड़ा कदम है। अगेन अगर हम स्केल की बात करें, अगर भारत में इतने सारे रोड नेटवर्क्स हैं, हर जगह अगर इसका इस्तेमाल होने लगेगा तो काफ़ी सारी चीज़ें हम कर सकेंगे। स्टील वगैरह के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी है वो कम हो जाएगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि Paradip port is located on delta of which among the following, कौन से रिवर के डेल्टा पर आपको पैरादीप पोर्ट देखने को मिलता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।